शुभ शाम, प्रणाम। आज हमारा मन चंदन है, जिस जन की मंगल अभिलाषा, कर्ममयी पाती हो भाषा, जिसमें जगमग जगमग आशा, ऐसे अभ्यागतों का वंदन है। आज हमारा मन चंदन है। आदरणीय देवी सज्जनों, डॉक्टर Hari Singh Gour विश्वविद्यालय के इस स्वर्ण जयंती सभागार में पधारे आप सभी महानुभावों का हम एक बार पुनः हार्दिक स्वागत करते हैं। तीन दिनों का ये वैश्विक समागम Advaita Utsav आज अपने समापन चरण की ओर है और हमें इस बात की हार्दिक खुशी है कि आज अपनी आशीषमयी उपस्थिति से हम सबको अनुग्रहित करने के लिए आदरणीय गुरु माँ हमारे बीच उपस्थित हैं। हम उनकी उपस्थिति के प्रति गहरा आदर प्रकट करते हैं। तीन दिनों तक आदि शंकराचार्य की स्मृतियों को हमने कई तरह से साझा किया। वो दिशाएं खोजी, वो संभावनाएं खोजी जो हजारों बरस की हमारी आध्यात्मिक विरासत से सूत्र ग्रहण करते हुए आज किस तरह से हमारी बुझी, बेचैन और हताश जिंदगियों के लिए अमृत कलश की तरह काम कर सकती है। और ऐसे ही अमृत कलश को हम सबने संजोने की कोशिश की और उसके कुछ बिंदुओं को, कुछ बूंदों को आप सब तक पहुंचाने की आज चेष्टा हमारी इस समापन चरण में आप सबके साथ बन रही है। किसी ने कहा है कि रंगमंच पर पड़े पर्दे की तरह कौन जानता है कि रात के काले पर्दे के पीछे कल कौन सा दृश्य खुलने वाला है। इससे पहले कि पर्दा खींचने वाले लड़के की तरह सूरज सारे राज खोल कर रख दे, आओ हम सब अपनी अपनी कल्पनाओं के ऊंचे से ऊंचे सपने बुने, शायद कोई सपना सच हो जाए। हजारों बरस पहले आदि शंकराचार्य ने भी ऐसा ही एक सपना देखा, अपनी छोटी आंखों में एक सपना संजोया और उस चेतना के अंश को खोजने की चेष्टा की जो दरअसल सर्वव्यापी है, पूरी ब्रह्मांड में निहित है। लेकिन उसे खोजने का, उस चेतना को प्राप्त करने और समझने की चेष्टा के चलते एक सपना पाला और सारी धरती को उन्होंने नाप दिया। शंकराचार्य का सपना उनकी आंखों से तैरता हुआ, उनके वक्त से तैरता हुआ हम तक सब पहुंच रहा है और हम सब भी उस सपने में अपने आप को शामिल मान रहे हैं। उनके सपने के साथ आदि शंकराचार्य की स्मृति को संजोने का यह सपना हम सब ने भी बुना और हमें इस बात की खुशी है कि पुरुषार्थ और प्रतिभा के संगम से इस सपने को कतरा भर भी हम इस वैश्विक समागम के माध्यम से अगर पूरा कर पाए हैं तो निश्चित रूप से यह हम सब के लिए एक सामूहिक प्रयत्नों और संकल्पों का ही प्रतिफल है। हम सब इस वक्त धन्यता का अनुभव कर रहे हैं।
आज गुरु माँ अपने आशीर्वाद देने के लिए हम सबके बीच विराजमान हैं। एक छोटा सा अंतराल, कुछ स्मृतियाँ तीन दिनों की, कुछ उन योगदान को याद करने का भी वक्त है जिनके बगैर शायद हमारा ये उपक्रम, हमारा ये सपना पूरा नहीं हो पाता। ऐसे किरदारों को, ऐसे व्यक्तित्वों को हम आज इस वक्त याद करना चाहते हैं। माननीय कुलाधिपति महोदय आदरणीय श्री बी एस जानी साहब हमारे बीच उपस्थित हैं। माननीय कुलपति महोदय, आप सब जानते हैं आदरणीय श्री राघवेंद्र प्रसाद तिवारी जी और उनकी पूरी टीम ने जिस पुरुषार्थ और लगन के साथ इसे संभव किया है, हम चाहेंगे कि वे क्रमशः मंच पर पधारेंगे और हमारे सहयोगियों को सम्मानित करेंगे, अपनी ओर से कुछ कहेंगे और जिसे हमने नाम दिया है Advaitamritam, उसका पाठ आप सबके सम्मुख करेंगे। हमें इस पूरे उपक्रम में न केवल विद्वानों का, न केवल कलाकारों का, न केवल शिक्षा कर्मियों का और संस्कृति कर्मियों का योगदान मिला, बल्कि हमें बहुत जंगलों में निवास करने वाले हमारे कुछ कलाकारों की भी अपनी उस कलात्मक चेतना से संपर्कती का एक सौभाग्य मिला, जिन्होंने दरअसल में अद्वैत वेदांत दर्शन को बिना कहीं पढ़े, बिना किसी गुरुकुल में गए, बिना किसी मठ की शरण में जाए, सिर्फ अपने जीवन और प्रकृति से समझा। और आप सबसे ये साझा करते हुए मुझे हार्दिक प्रसन्नता है कि देश की पहली भीली चित्रकार हमारे मध्य प्रदेश की गौरव, शिखर सम्मान से अलंकृत श्रीमती भूरी बाई लगातार तीन दिनों तक हमारे बीच बनी रही और अपने सोने कैनवास पर उन्होंने अपने जनजाति संस्कृति और उसकी धड़कनों को सिरजा और अपनी तरह से अद्वैत वेदांत दर्शन को देखने की चेष्टा की। उनके साथ लाडोबाई आई, उनके साथ अमृता प्रसाद टेकाम हमारे साथ आए और न जाने कितने सारे कलाकार विभिन्न राज्यों के, विभिन्न सूबों के हमारे बीच पधारे। और इस अद्वैत पथ से गुजरकर जब श्री माँ यहाँ तक पहुँच रही थी, उनकी आंखें बरबस ही उन कैनवास के सामने टिक गई थी। मैं देख रहा था और किस तरह से एक ऋषि को इस तरह से एक कलाकार की आंख से भी देखा जा सकता है, उन स्मृतियों को भी टटोला जा सकता है, सिरजा जा सकता है, जो शताब्दियों हजारों साल पहले से चलकर हम सब तक आज एक चेतना के रूप में हमारे बीच विद्यमान है। बहरहाल हम चाहेंगे कि देश भर से हमने जिन कलाकारों को पुकारा और उन्होंने अपनी कलाकृतियां न केवल भारत बल्कि इटली और जापान जैसे देशों से भी उन्होंने अपनी चित्रकृतियां हमें भेजी थीं। आइए इस पर्दे पर एकाग्र होते हैं और हम चाहेंगे कि हमारे ऑपरेटर्स बहुत शीघ्र इन कलाकृतियों को दिखाएं।
ऑनलाइन एग्जीबिशन है ये और जैसा कि हमने आपको बताया, न केवल भारत के सुदूर प्रांतों से बल्कि सरहद पार के कुछ मुल्कों के कलाकारों ने भी हमारे एक भारतीय ऋषि को, उसके दर्शन को, उसके व्यक्तित्व को देखते हुए ये चित्रकृतियाँ हमसे साझा की हैं। तीन दिनों के कला शिविर में जो कलाकार हमारे साथ बने रहे और जिन्होंने अपने कैनवास पर आदि शंकराचार्य के व्यक्तित्व की विभिन्न छवियों को सर्जा, उनमें श्री देवीलाल पाटीदार, वरिष्ठ चित्रकार श्री लक्ष्मी नारायण भावसार, श्री वासुदेव कामत, देवलाल टेकाम, गंगोत्री टेकाम, मयंक बांगर, राजा खत्री, राजू राठौर, डॉक्टर शैलेंद्र हरि नामदेव, राहुल नेमा, आयुष पटेल, निशांत गुप्ता, तरुण ठाकुर, अभय सोंधिया, रामकुमार टेकाम, नर्मदा प्रसाद टेकाम, भूरीबाई, सरोज वेंकट श्याम, मंगलाबाई मरावी, दीपक निरुपम, डॉक्टर बलवंत सिंह भदौरिया, ओम प्रकाश माहौर, उमेंद्र वर्मा, गंगाराम विष्णु, निकिता मित्रा, रश्मि जैन, सुरभि नेमा, राजकुमार जटोलिया, सुनील सराफ, अंजना पेठिया, डॉक्टर मीरा जैन, श्रीमती नीरज दीक्षित, शंकर राजपूत, लाडोबाई रामचंद्र खराटमल, कुंडल हिरेमठ, डॉक्टर सुनील कुमार विश्वकर्मा, विशाल वाडे, निखिल खत्री, गोविंद विश्वकर्मा, विजय आचरेकर, सिद्धार्थ त्रिपाठी, सानिया, सचिन देव, अभिषेक वर्मा, धीरेन्द्र मांडके, इंद्रभान कुशवाहा, अंजलि राउत, मनोज विश्वकर्मा और राहुल रायकवार। इस पूरे शिविर को संयोजित किया शिखर सम्मान से विभूषित हमारे प्रदेश के वरिष्ठ चित्रकार, कला चिंतक आदरणीय डॉक्टर लक्ष्मी नारायण भावसार ने। देवीलाल पाटीदार जी, प्रीता गडकरी जी, इन तमाम चित्रकारों ने एक बड़े संयोजन का काम किया और देश भर के चित्रकारों को आदि शंकराचार्य की ज़मीन पर इकट्ठा करने की कोशिश की। हम इस पुरुषार्थ में, इस संकल्प में बहुत दूर तक अपनी आहटों को संजोते हुए आगे का रास्ता तय करने का हौसला संजोए हैं। बहुत बहुत बधाई, साधुवाद सभी कलाकारों को। आदरणीय देवी सज्जनों, जैसा कि हमने आपके पहले सूचित किया, तीन दिनों के दौरान हमारे तमाम विद्वान मनीषियों ने, संतों ने जो विचार का प्रवाह हम सब तक पहुंचाया, उसे कागज़ पर कुछ शब्दों में थामने की कोशिश हम लोगों ने की है। और हम चाहेंगे कि जिसे हमने Advaitamritam की संज्ञा दी है, शीर्षक दिया है, आदरणीय श्री अंबिका दत्त शर्मा जी हमारे विश्वविद्यालय के दर्शन विभाग के अध्यक्ष हैं, उनसे निवेदन है कि वे आएँ और हिंदी में निष्कर्षों का पाठ आप सबके सम्मुख करें और उसके बाद उसे अंग्रेजी में प्रस्तुत करेंगे श्री प्रकाश जोशी, जो कि अंग्रेजी विभाग के विभागाध्यक्ष हैं। बहुत आदर के साथ हम पुकार रहे हैं श्री अंबिका दत्त शर्मा जी को।
सभागार में उपस्थित ऋषिकल्प आर्ष परंपरा के संत वरियाह और इस सभागार में अपने अस्तित्व का, अपने ही होने का उत्सव मनाने के लिए आए हुए समस्त अभ्यागत आत्मन, सर्वं खल्विदं ब्रह्म। Advaita Utsav, international conference, Advaita Vedanta, Acharya Shankar philosophy of universal oneness, 8 से 10 December 2019। Advaitamritam. Doctor Hari Singh Gour Vishwavidyalaya Sagar, Madhya Pradesh एवं आचार्य शंकर सांस्कृतिक एकता न्यास, संस्कृति विभाग, मध्य प्रदेश के संयुक्त तत्वावधान में 8 से 10 दिसंबर 2019 पर्यंत अद्वैत वेदांत सार्वभौमिक एकात्मता का दर्शन विषय पर केंद्रित Advaita Utsav नामना अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया। इस Advaita Utsav के 8 ब्रह्मोद्य सत्रों में देश विदेश के विद्वानों और आर्ष परंपरा के संतों ने सार्वभौमिक एकात्मता के दर्शन के विभिन्न आयामों और उसकी वैश्विक उपादेयता पर विचार विमर्श किया। इस विचार मंथन से जो अद्वैतामृत निःसृत हुआ, उसका सार संकलन यहाँ इस उद्देश्य के साथ प्रस्तुत किया जा रहा है कि भारत सरकार के द्वारा इसे संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव को भेजा जाएगा ताकि सार्वभौमिक एकात्मता के अद्वैत विमर्श को वैश्विक स्तर पर स्थापित करने की एक सार्थक पहल की जा सके। ऐसा अद्वैत विमर्श जो मानवता के बंटवारे में संलग्न बहुविध उपक्रमों एवं ज्ञान धाराओं की विसंगतियों को उजागर करते हुए मानवता के लिए विश्वतोमुख बौद्धिक, सांस्कृतिक, आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक एवं मनोवैज्ञानिक उन्नयन तथा परिमार्जन का ऐसा मार्ग प्रशस्त किया जाना संभव हो जिससे मानव जाति आधुनिकता के दैहिक, दैविक, भौतिक त्रिपात त्रितापों से मुक्त हो सके। अतएव Advaita Utsav 2019 के माध्यम से हम यह प्रस्ताव करते हैं कि भगवत्पाद आचार्य शंकर के आविर्भाव दिवस को अद्वैत दिवस के रूप में मनाया जाए और 2020 से आरंभ होने वाले दशक को सार्वभौमिक एकात्मता के दशक के रूप में उद्घोषित किया जाए ताकि दुनिया के हर कोने में चराचर की एकात्मता का अद्वैत बोध प्रचारित किया जा सके।
समाज विज्ञान और मानविकी के पाठ्यक्रमों में अध्ययन की एक पद्धति के रूप में अद्वैत पद्धति शास्त्र को सम्मिलित किया जाए ताकि आने वाली पीढ़ी जागतिक और पर्यवेक्षणीय व्यवहार एवं तथ्यों को केवल परांगमुखी चेतना के धरातल पर समझने वाली आधुनिक पद्धति शास्त्रों का अतिक्रमण कर प्रत्यंगमुखी चेतना के उच्च धरातल पर भी उन्हें समझने का एक ऐसा वैचारिक उपक्रम साध सके जिससे मानव जाति को विभाजित करने वाली अवधारणाओं के मिथ्यात्व का प्रकटीकरण और सार्वभौमिक एकात्मता के आदर्श को साकार करने वाली अवधारणाओं का विकास किया जाना संभव हो सके। अद्वैत वेदांत आधारित जीवन दृष्टि को सभ्यता एवं विकास के एक वैकल्पिक प्रतिमान के रूप में प्रस्तुत किया जाए ताकि सभी तरह के संघर्षों से मुक्त निष्काम कर्मयोग हमारी जीवन शैली बन सके। सत्य, मत एवं भ्रांति को एक आयामी दृष्टि से देखने पर दुनिया में व्याप्त प्रत्यक्ष, व्यवस्थागत एवं संरचनात्मक हिंसा और विभेदों को दूर नहीं किया जा सकता है। इसके लिए आवश्यक है कि सत्य, मत एवं भ्रांति को सभी दृष्टिकोणों से समझा जाए। अद्वैत दृष्टि इसी का एकमात्र विकल्प है और निष्काम कर्मयोग का आदर्श इसी की फलश्रुति है। आज की साभ्यतिक पीड़ाओं से मुक्ति पाने का एकमात्र उपाय अद्वैत जीवन दृष्टि को एक समग्र जीवन दृष्टि के रूप में आत्मसात करना है। दुनिया भर में साभ्यतिक संघर्षों के समाधान के लिए भारत सरकार द्वारा भारत में और भारत से बाहर अद्वैत पीठ की स्थापना की जानी चाहिए ताकि वसुधैव कुटुंबकम और आत्मवत सर्वभूतेषु की चेतना में मूलित वैकल्पिक सभ्यता बोध को बढ़ावा दिया जा सके। भोगवादी जीवन दृष्टि ने अपने साभ्यतिक विकास के महज 300 साल से भी कम समय में हजारों सालों से चली आ रही सभ्यताओं के लय को आंतरिक एवं बाह्य संघर्षों के जाल में उलझा दिया है। यह माया जाल मनुष्य के तटस्थ लक्षणों को स्वरूप लक्षण मान लेने की भूल के कारण विकसित हुआ है। अद्वैत जीवन दृष्टि इस संकट का परिहार करने के लिए मनुष्य के आंतरालिक तटस्थ लक्षणों को असत्य कहकर नकारने के बजाय उसे श्वेत केतु तत्वमसी के स्वरूप लक्षण में प्रतिष्ठापित करती है। आधुनिक युग में सभी प्रकार के अन्याय एवं संघर्षों का कारण मनुष्य के तटस्थ लक्षण को संदर्भ बनाकर उत्पन्न होने वाली स्मिताएं हैं। इसका निदान मनुष्य के स्वरूप लक्षण पर आधारित अद्वैत जीवन दृष्टि से ही संभव है।
हमारे आज की दुनिया की एक बड़ी विसंगति यह है कि विज्ञान एवं तकनीकी ने क्लासिकल न्यूटोनियन मॉडल से आगे बढ़कर क्वांटम अभियांत्रिकी को आधार बना लिया है, जिसमें एकत्व सार के रूप में उभर कर सामने तो आया है, लेकिन बिखराव, विभेद और प्रतिरोधों को उच्च धरातल का विषय नहीं माना गया है। उसी धरातल पर नैनो टेक्नोलॉजी भी काम करती है, परंतु विडंबना यह है कि हमारे आज के समय का सामाजिक विन्यास अभी भी क्लासिकल न्यूटोनियन मॉडल से आगे नहीं बढ़ पाया है। अद्वैत वेदांत सार्वभौमिक एकात्मता के उस समाज दर्शन को प्रस्तावित करता है जो क्वांटम भौतिकी के सूत्रों के अनुसार सामाजिक विन्यास में सहयोगी हो सकता है। अध्यात्म और विज्ञान के समन्वय की यह अद्वैत वेदांतीय आधारशिला ही दुनिया को एक विश्वयारी सभ्यता दृष्टि प्रदान कर सकती है। Advaita Utsav 2019, दिनांक 10 दिसंबर 2019, डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय, सागर, मध्य प्रदेश।
आदरणीय अंबिका दत्त शर्मा जी से निवेदन है कि ये Advaitamritam के प्रति माननीय संतों के कर कमलों में प्रदान करने की कृपा करें। और अब इसी का अंग्रेजी पाठ प्रस्तुत करेंगे श्री प्रकाश जोशी, जो विश्वविद्यालय के अंग्रेजी विभाग के आचार्य हैं।
What I'm going to read out is the English translation of the original, which, uh, Professor Ambika Dattaji read out. And there is always an element of untranslatability between two languages, so please, uh, ignore that part. Advaita Utsav, a three-day international conference on Advaita Vedanta, the philosophy of universal oneness, was held from 8th to 10th December 2019 at the Golden Jubilee Hall of Dr. Hari Singh Gour Vishwavidyalaya, Sagar, Madhya Pradesh. The conference was jointly organized by the host university and Acharya Shankar Sanskritik Ekata Nyas, Department of Culture, the Government of Madhya Pradesh. In the eight academic sessions of the Utsav, the scholars of international repute and the sages of Arsha Parampara deliberated upon the various aspects of the philosophy of universal oneness and its usefulness. The essence of the deliberations is being presented here with the hope that the Government of India will send it to the Secretary General of United Nations in order to internationally establish the spirit of universal oneness contained in Advaita discourse.
It is hoped that the discourse will expose the anomalies of the many divisive streams and theories and will offer to the people of the world a way to redeem themselves from the physical, emotional, and spiritual crisis, and will show them the way to the intellectual, cultural, economic, societal, political, and psychological evolution. Through Advaita Utsav 2019, we make the following propositions. 1. The birthday of Bhagavad Pad Acharya Shankar be annually celebrated as Advaita Day. And the decade starting 2020 be declared as the decade of universal oneness to make the people of the world conscious of the oneness of humans and the nature. 2. Advaita Paddhati Shastra be included as a discipline and methodology in the curricula of social sciences and humanities so that the coming generations of students can learn to develop their Pratyangamukhi consciousness and understand the inner reality of phenomena as much as they understand, understand its outer reality through their Parangamukhi consciousness. Thus enabled, the students should be able to see the falsity of the divisive concepts and learn to cultivate the ideals of universal oneness. 3. Advaita Vedanta-based view of life be presented as an alternative paradigm of the human civilization and development so that a conflict-free Nishkama Karma Yoga can become our lifestyle. 4. The one-dimensional views of truth and opinions cannot resolve the explicit, systemic, and structural differences and violence in the world. It is necessary, therefore, that truth and opinions be understood from all possible points of view. An Advaita point of view and the ideal of Nishkama Karma Yoga are the only alternatives to achieve this sublime goal. 5. With the pious objective of resolving the civilizational conflicts in the world, the government of India should establish Advaita Peethas in and outside India. Such an endeavor would help in the promotion of a civilization based on the ideals of Vasudhaiva Kutumbakam and Atmavat Sarvabhuteshu. 6. The material and consumerist view of life has trapped the rhythm of the thousands of years old civilizations of the world in the conflicts of the internal and the external. The Advaita view of life can resolve this crisis by accepting the temporary neutral symptoms of humans as Shvetaketu Tattvamasi instead of rejecting them as untrue. Being based on the formative symptoms of humans, the Advaita view of life can also undo the injustices and conflicts prevalent in our time. 7.
Modern science has made a paradigmatic shift from the classical Newtonian model to quantum engineering, which has created a major anomaly in our world today. The anomaly is that while the quantum engineering-based science does present oneness as the essence of, the exist- of existence, it does not give much consideration to differences and opinions, op- oppositions, and disintegration. The social config- configuration of our time is still based on the Newtonian model. Advaita Vedanta proposes the philosophy of universal oneness that can help in the social configuration in keeping with the concepts of quantum engineering. Advaita Vedanta thus offers us the foundation of a universal civilization based on the merger of spirituality and science. December 10th, 2019, Advaita Utsav 2019, Dr. Hari Singh Gour Vishwavidyalaya, Sagar, Madhya Pradesh.
तो ये थे हमारे इस वैचारिक मंथन की कुछ अमृत बूंदें और उन निकषों को
फोरम का नाम लेना और आएगा नहीं। दो लोगों का बस।
बहुत बहुत धन्यवाद अंबिका जी और प्रकाश जी। जैसा कि हम लगातार हमारी सामूहिक प्रयत्न के विभिन्न घटकों से आपको अवगत कराते रहे हैं, बहुत सारी संस्थाएं हैं, बहुत सारे व्यक्ति हैं जिन्होंने प्राणपण से हमारे इस पूरे के पूरे आनुष्ठानिक उपक्रम को अमली जामा पहनाने में हम सब के लिए प्रत्यक्ष और परोक्ष रूप से मदद का हाथ का बढ़ाया। और ऐसे ही दो शख्सियतें आप सबके बीच विराजमान हैं, हम चाहेंगे कि कृपया वे मंच पर आएं। माननीय कुलपति महोदय आदरणीय डॉक्टर तिवारी जी से हमारा निवेदन रहेगा कि इन दोनों शख्सियतों को इस मंच पर आप अपने हाथों से सम्मानित करें। लॉयन ग्रुप जिसने अपने तमाम कार्यकर्ताओं के साथ में हमारे साथ लगातार पिछले कई दिनों से मदद बनाए रखी, ऐसे लॉयन ग्रुप के श्री ओ एन शर्मा हमारे बीच उपस्थित हैं। हम चाहेंगे कि वे मंच पर आएं। और ये जानी मानी शख्सियत हैं सागर की। हम सब जानते हैं कि समाज, संस्कृति और पूरी अपनी नागरिकता को जिस तरह से साबित करती हैं वे सच्चे अर्थों में, हम सब की अत्यंत आदरणीय ताई श्रीमती मीना पिंपलपुरे।
लॉयन ग्रुप के श्री ओ एन शर्मा, माननीय कुलपति महोदय से निवेदन है कि उनका भी अभिनंदन करें। बहुत बहुत धन्यवाद। और अब माननीय कुलपति महोदय से हमारा निवेदन है आप सबके प्रति अपनी कृतज्ञता का ज्ञापन करें।
Our gratitude to all Chaitanya Seel, Divya Atmiya Swajan. As a soul, we offer our gratitude to all omnipresent great souls who have blessed the cultural and spiritual space of Dr. Hari Singh Gour Vishwavidyalaya, a unique creature, creature of our founder, Sir Dr. Hari Singh Gour, through their empowering and liberating signatures during the last three days. The Advaita Utsav have been engraved in the history of Sagar as well as of the modern institution of higher education as dynamic exponent, which led to transforming triad of mind, body, and matter into rhymes of oneness. We are aware that the spiritual and cultural texture of India is deeply embedded in the idea and values of altruism, which anchors the Sanatan civilization through the oneness of Jeev, Jagat, and Brahm. The spectrum of Indian civilization emits incessantly the beaming radiance of splendorous principle of all schools of thought of knowledge and wisdom. Along the eight thematic domains of Advaita Vedanta, the Utsav scripted the history of mankind in terms of largest knowledge congregation, where the distinguished and enlightening speakers from spiritual and the academic world have collaborated to reinvent the knowledge and wisdom of Advaita Vedanta for addressing the issues and possibilities of coexistence and welfare of entire humanity. The idea and wisdom of Acharya Shankar illuminated the pretext, context, and text of the theory of universal oneness, As we witness that the design of this international Utsav is unique and distinct from the other contemporary deliberations and dialogues about the human existence, which is largely being defined along materialistic achievement and a spiritual becoming of mankind. The skewed direction of development agenda of modernity as well as post-modernity is devoid of intrinsic cultural, aesthetic and spiritual consciousness, which constitute the ontological security of mankind. Dear friends, the entire deliberation illuminated the cultural and aesthetic ramification through live concert, theatric performance of legendary artists, and portraying Acharya Shankara's life, philosophy, and message of Ekatmata through art exhibitions, exponential performance by renowned Odissi dancer Sushri Sujata Mahapatra ji, who is the reflection of Padma Shri Kelucharan Mahapatra ji, and Shankar Sangeet by Sushri Sudha Raghunathan ji. It is our fortunate privilege that we are blessed by being a host and witness of this Advaita Utsav, which has visualized and embraced the entire summative idea of oneness along the matrix of deliberations emanating from eight thematic domains representing all doctrines of knowing and knowledge. We have started our journey as Advaita Utsav in and under the blessings of divine souls, where we got enlightened through philosophical discourse about emergence and reincarnation of Shankaracharya by tracing his footprints along the chronology of his life and ideas and their organic connections with grand Vedantic darshan and civilization. Undoubtedly, the idea and philosophy of universal oneness played a pivotal role for the integration and unification of space, cultural, and spiritual domain of human life, which was uneven and scattered in all forms of life and society. This knowledge congregation cultivated our spirit and enlightened our agency by churning the knowledge, wisdom, and value system embedded in the Indian tradition of philosophy. The Indian tradition of knowledge, knowing the value system, carve out the pathways for addressing the contemporary hermeneutical questions and existential crisis emerged due to antagonism, mistaken duality, and multiplicity in lives of global level. In these three days, we actualized through experience of alternative philosophy and practices propounded by Acharya Shankar for negotiating illusion, materialistic temptations, and violence, and cultivating greater hope for empowering being and happiness for for the all in the modernity, and the only folk and tribal traditions are historically colored, in tuned and aligned with Ekatmata of Jeev, Jagat and Brahm. The reflections of rich cultural bhakti and folklore movement of Indian traditions has also re-strengthened and reasserts the metaphysical and ontological venture point of oneness. Even the modern science has accepted and reconciled the epistemological contradictions of truth and reality with religious knowledge and experiences in the form of self-evidently interface of Shankar's Vedatma. All the deliberations and focal discussions in these three days of pious thinking are intended to march towards the message of universal oneness, to eliminate all exclusionary practices and injustice. The Advaita Utsav has received an overwhelming response from academia across the nation and citizenry of Sagar, which has made this Swarna Jayanti Hall vibrant and lively with their thought-provoking and enlightened spiritual presence through various forms of expressions. The positivity of idea of oneness is extended and resonating in entire socio-cultural space of Sagar and personified at all levels of human behavior. I am delighted to learn that this is renamed as Sagar Convention of Advaita Vedanta and led to Amrit Bindu an appeal to United Nations Organization to declare, observe and celebrate a day as World Oneness Day in order to revive our ancient ethos and ideas of Vasudhaiva Kutumbakam. Dr. Hari Singh Gour Vishwavidyalaya Sagar will initiate a framework for Indian higher education to strengthen the quality imperatives through offering and designing course curricula on the philosophy of universal oneness for maintaining the peace, justice, and harmony aligned with scientific and modern discourse. In this, uh, in this continuation, university will approach all the authorities to remove all kinds of existing exclusionary practices which adversely affect all-round development of an individual and humanity, thereby initiating some steps such as to introduce diploma course on peace, happiness, and universal oneness across all levels of higher education, to constitute a chair on Advaita Vedanta in premier higher education institutions of the country, to provide a framework for the funding agencies like ICSSR, ICPR, ICHR, UGC, etc., which all these agencies in fact have been very kind to give us generous funds for organizing this mega event in our university.
And to <clears throat> then to promote transdisciplinary research in Advaita Vedanta through new departments like Center of Oriental Studies and Indigenous Knowledge Center, and to provide platform for state, state functionaries and stakeholders to accelerating their ongoing projects and programs in the axis of peace, happiness, and universal oneness. As a pattern of this international conference, once again, we gratitude all the omnipresent divine souls who have embraced and blessed us with their gracious presence in this Advaita Utsav. Our organizing team made all sincere efforts to make our academic and learning experience comfortable. If they have succeeded in this noble mission, let us clap for them for their encouragement. There should have been some inconveniences for your academic and spiritual journey during the last three days, and I own the responsibility for the same. Jai Shri Bhagavad Pad Adi Shankar, Bande Mataram.
कृतज्ञता के इस बहुत ही अंतरंगी उद्बोधन के बाद अब हम बहुत आदर के साथ कहें, प्रेम के साथ कहें, सम्मान के साथ कहें, इस मंच पर पुकार रहे हैं आदरणीय आनंद मूर्ति गुरु माँ को। आदरणीय देवी सज्जनों, शंकराचार्य कहते हैं कि करुणा जीवन की एक विराट और गहरी दृष्टि से जन्म लेती है। यह दृष्टि प्रेम की है जिसे हमने ईश्वर कहा है, या कहें ईश्वर को हमने वही प्रेम कहा। और हम दोहराने लगे, God is love, love is God, अर्थात प्रेम ईश्वर है और ईश्वर प्रेम है। यूँ प्रेम की दृष्टि दो नहीं देख सकती, दुराव नहीं देख सकती। प्रेम की भाषा तो एक होने की भाषा है, समाहित होने की भाषा है, विलय होने की भाषा है। और वो प्रेम ही है जो प्रकृति के कण कण में, समस्त जड़ चेतन में व्याप्त विराट के मुखर मौन को सुनता है। हर जीव में उसकी परम आत्मा के अंश को देखता है, फिर पराया कुछ भी नहीं रह जाता, सब एक हो जाता है, सब अपना हो जाता है। आत्मा तब एक ही मंत्र जपती है, वसुधैव कुटुंबकम। और जीवन मात्र के लिए करुणा का स्थायी भाव हो जाता है हमारे भीतर। आदरणीय देवी सज्जनों, इसी स्थायी भाव के साथ गुरु माँ आनंद मूर्ति हमारे आसपास बनती हैं अपनी समूची चेतना के साथ।
मंच पर पधार रही हैं। एक बार पुनः हम सब करतल ध्वनि से उनकी उपस्थिति का आदर करें, मान करें, सम्मान करें। ज्ञान, भक्ति, प्रेम और आनंद की त्रिवेणी है आनंद मूर्ति माँ। दया, करुणा और परोपकार की जीवंत प्रतिमा। अज्ञान से तप्त हृदयों को अपने ज्ञान, भक्ति और योग की अमृत वर्षा से तृप्त करती हैं गुरु माँ। एक तत्वनिष्ठ सदगुरु बनकर साधना की अग्नि में तपाने वाले और एक माँ की भांति स्नेहपूर्ण मार्गदर्शन और आत्मीयता बरसाने वाली हैं आनंद मूर्ति गुरु माँ। योग, वेदांत आदि के परिष्कृत ज्ञान का रहस्योद्घाटन करने वाले, गुरुवाणी के सागर से माणिक चुनने वाले, सूफी मत की रूहानियत को सबसे रूबरू कराने वाली हैं आनंद मूर्ति गुरु माँ। बहुत बहुत अभिवादन, स्वागत, हम सबका समवेत प्रणाम। हम चाहेंगे कि माननीय कुलपति महोदय और माननीय कुल सचिव कृपया मंच पर पधारें और आदरणीय गुरु माँ को इस मंच पर पुष्प, श्रीफल, अंगवस्त्र और आदि शंकराचार्य का चित्र भेंट कर उनका अभिनंदन करें, स्वागत करें। माननीय कुलपति महोदय श्री आर पी तिवारी जी और कुल सचिव श्री संतोष सहगोरा।
सभागार में उपस्थित प्रिय आत्मन, अमंत्रो अक्षरः नास्ति नास्ति मूलो औषधम, अविज्ञः पुरुषो नास्ति योजकस्तत्र दुर्लभः। मित्रों, आप लोगों ने देखा कि इस त्रिदिवसीय इस ब्रह्मोदय सत्र का संचालन हमारे प्रिय विनय उपाध्याय जी ने जिस तरीके से किया और अपनी ज्योतिरग्रवाणी से जिस तरह से वक्ताओं और श्रोताओं के बीच में संवाद स्थापित करने में उन्होंने महती भूमिका निभाई है, उससे इस पूरे ब्रह्मोदय सत्र की ओजस्विता बहुत बढ़ गई थी। आप सभी लोगों ने इसका अनुभव किया होगा। आप सभी से अनुरोध है कि विनय उपाध्याय जी के इस ज्योतिरग्र वाणी से इस पूरे ब्रह्मोदय सत्र को संचालन करने के लिए उनका स्वागत करें और मैं गुरु माँ से अनुरोध करता हूँ, प्रार्थना करता हूँ कि विनय उपाध्याय जी को इस ज्योतिरग्रवाणी से इस ब्रह्मोदय सत्र को संचालित करने के लिए उन्हें अपने आशीर्वाद से अभिसिंचित करें।